हेलो फ्रेंड्स, स्वागत है आपका मेरे यूट्यूब चैनल हिंदी कानूनी जानकारी में। आज हम बात करेंगे IPC की धारा 260, 261 और दो के बारे में। यदि आप IPC से रिलेटेड पिछली धाराओं का अध्ययन करना चाहते हैं तो आप यहां पर क्लिक करें। आई बटन पर क्लिक करने पर उसका लिंक आपको यहां से मिल जाएगा। हम बात करते हैं IPC की धारा 260 के बारे में। IPC की धारा 260 क्या कहती है? ये कहती है किसी सरकारी स्टाम्प की कूटकृत जानते हुए उसे असली के रूप में उपयोग में लाना। यानी कि कोई सरकारी स्टाम्प है, यानी कि स्टाम्प, सिंपल अपन बात करें स्टाम्प, यदि कोई स्टाम्प है और उसका कोई व्यक्ति कूटकृत होते हुए उसको उपयोग में लाता है, यानी कि वो जानता है कि ये नकली स्टाम्प है और ऐसा जानते हुए वो उसको जो है उपयोग में लाता है और असली के रूप में उपयोग में लाता है, तो उसके लिए जो दंड के प्रावधान किए गए हैं वो IPC की धारा 260 में किए गए हैं। यानी कि ये पता है कि ये नकली स्टाम्प है और इसके बाद भी उसको उपयोग में ला रहे हैं बिल्कुल वैसे के वैसे जैसे कि असली स्टाम्प का यूज किया जाता है, बिल्कुल वैसे के वैसे। पढ़ते हैं क्या लिखा हुआ है इसमें कि जो कोई किसी स्टाम्प को जिसे वह यह जानता है कि वह सरकार द्वारा राजस्व के प्रयोजन के लिए प्रचलित स्टाम्प की कूटकृति है, यानी कि वो नकली स्टाम्प है, तो क्या असली के रूप में उपयोग में लाएगा, तो वह दोनों में से किसी भी भांति के कारावास से जिसकी अवधि सात वर्ष हो सकेगी दंडित किया जाएगा, या जुर्माने से दंडित होगा, या उसको दोनों से ही दंडित किया जा सकेगा। यानी जुर्माना भी लगेगा या और दोनों में से किसी भांति का कारावास भी हो सकेगा, दोनों ही हो सकेंगे, या फिर एक कोई सा भी हो सकेगा, यानी जुर्माना भी लगा के छोड़ा जा सकता है और अकेला कारावास भी दिया जा सकता है। तो इस प्रकार से हमने पढ़ा IPC की धारा 260 के बारे में। अब हम बात करते हैं IPC की धारा 261 के बारे में। IPC की धारा 261 कहती है कि इस आशय से कि सरकार को हानिकारित हो उस पदार्थ पर से जिस पर सरकारी स्टाम्प लगा हुआ है, लेख मिटाना या दस्तावेज से वह स्टाम्प हटाना जिसके लिए उसका उपयोग किया गया है। अब इस तरह से समझेंगे तो समझ में नहीं आएगा, लेकिन हम वास्तविक में और सरल लैंग्वेज में इसको समझते हैं। मान लेते हैं कि किसी ने रजिस्ट्री कराई, रजिस्ट्री में स्टाम्प लगे हुए हैं। अब देखो आजकल जो है ऑनलाइन रजिस्ट्री हो रही है, लेकिन पुराने स्टाम्प की हम बात कर रहे हैं और पुराने स्टाम्प जिस प्रकार से, क्योंकि IPC में जो डिटेल डली हुई है वो पुराने स्टाम्प के हिसाब से ही डली हुई है। मान लेते हैं कि स्टाम्प लगा दिए हजार हजार पांच पांच सौ के या पंद्रह पंद्रह हजार के या दस दस हजार के स्टाम्प उसमें लगे हुए हैं।
और रजिस्ट्री करा ली। रजिस्ट्री कराने के बाद मतलब कि वो स्टाम्प जहां पर उसका यूज करना चाहिए था रजिस्ट्री में, वहां पे कर लिया। लेकिन अब क्या करा, इसके बाद क्या मान लेते हैं कि उन स्टाम्पों को उन रजिस्ट्रियों से हटा दिया और दूसरी किसी रजिस्ट्री में उसका उपयोग फिर से कर लिया। यदि इस प्रकार से यदि किसी प्रकार से किया जाता है तो वह आईपीसी की धारा 261 के अंतर्गत अपराध माना जाएगा। मान लेते हैं कोई एग्रीमेंट हुआ और एग्रीमेंट होने के पश्चात वो एग्रीमेंट पूरा हो गया और वापस से उसी स्टाम्प का यूज करके दूसरा एग्रीमेंट कर लिया गया, तो यहां पर यह भी माना गया तो भी ये धारा 261 के अंतर्गत अपराध माना जाएगा कि एक स्टाम्प का प्रयोग जब एक बार कर लिया गया है तो उसका उपयोग दूसरी बार ना किया जाए। इस प्रकार से भी यदि देखा जाए तो यहाँ पर यह भी बताया गया। तो हम दोनों के बारे में पढ़ते हैं, यानी कि धारा दो सौ साठ इकसठ भी पढ़ेंगे और धारा दो सौ बासठ भी इसमें पढ़ेंगे। क्या है लिखा हुआ है इसमें कि जो कोई कपट पूर्वक या इस आशय से कि सरकार को हानिकारित की जाए किसी पदार्थ पर से जिस पर सरकार द्वारा राजस्व प्रयोजन के लिए प्रचालित कोई स्टाम्प लगा हुआ है, यानी कोई कागज है, कागज में स्टाम्प लगा हुआ है और वो इसीलिए लगा हुआ है कि कागज में जो लेख लिखा हुआ है उसके अनुसार उतना स्टाम्प उसमें लगना चाहिए, लेकिन वह उतना स्टाम्प ना लगा करके कम स्टाम्प लगाया जाए या उस पर से वो लेख मिटा दिया जाए जो स्टाम्प की बढ़ोतरी करता है, तो इस प्रकार से यदि कोई कार्य किया जाएगा तो उससे राजस्व को हानि होगी। तो राजस्व को हानि होगी, सरकार को हानि होगी, तो सरकार को हानिकारित करने के उद्देश्य से कोई व्यक्ति ऐसा करता है कि उसमें से स्टाम्प हटा देता है या उसमें से कोई लेख मिटा देता है ताकि स्टाम्प ड्यूटी कम देनी पड़े, इस प्रकार से कोई कृत्य करता है तो वह आईपीसी की धारा 261 के अंतर्गत अपराधी माना जाएगा। तो जो कोई स्टाम्प लगा हुआ है किसी लेख या दस्तावेज को जिसके लिए वह स्टाम्प उपयोग में लाया गया है हटाएगा या मिटाएगा या किसी लेख या दस्तावेज पर से उस लेख या दस्तावेज के लिए उपयोग में लाया गया स्टाम्प किसी दूसरे स्थान पर पुनः उपयोग में लाया जा सके, इस प्रयोजन से उस स्टाम्प को उस दस्तावेज से हटाएगा तो वह दोनों में से किसी भी भांति के कारावास से जिसकी अवधि तीन वर्ष हो सकेगी दंडित किया जाएगा या जुर्माने से दंडित किया जाएगा या उसको दोनों से ही दंडित किया जा सकेगा। यानी जुर्माना भी लग सकता है और तीन साल तक की सजा भी हो सकती है यदि कोई व्यक्ति इस प्रकार का कृत्य करता है कि दस्तावेज से स्टाम्प को हटा देता है या दस्तावेज से वह लेख मिटा देता है जो ज्यादा स्टाम्प ड्यूटी को बता रहा था। तो इस प्रकार से हमने पढ़ा आईपीसी की धारा 261 के बारे में। अब हम पढ़ते हैं धारा दो सौ बासठ के बारे में। ये क्या कहती है? ये कहती है ऐसे सरकारी स्टाम्प का उपयोग जिसके बारे में ज्ञात है कि उसका उपयोग पहले किया जा चुका है।
जो मैंने अभी बताया कि मान लेते हैं कि कोई एग्रीमेंट है, एग्रीमेंट का उपयोग एक बार कर लिया गया है, पांच सौ रुपए के स्टाम्प पे कोई एग्रीमेंट किया गया। अब एग्रीमेंट करने के बाद वो जो है एग्रीमेंट पूरा हो गया, ग्यारह महीने की बारह महीने की जो भी लिखा पड़ी थी वो पूरी हो गई। अब क्या किया कि अब वो वहां से स्टाम्प निकाल लिया उन्होंने और उसका उपयोग दोबारा से उसको कर लिया, यानी कि उस स्टाम्प का उपयोग पुनः किया, तब भी जो है तब उस यदि ऐसा होगा तो IPC की धारा दो सौ बासठ के अंतर्गत उसको दंडित माना जाएगा और दो साल तक की सजा उसको हो सकेगी। यदि कोई इस प्रकार का कृत्य करता है कि एक बार पहले कोई एग्रीमेंट हो चुका है, पहले कोई दस्तावेज तैयार हो चुका है और पुनः दूसरा दस्तावेज तैयार कर रहे हैं तो वहां से एग्रीमेंट में से स्टाम्प निकाल करके इधर लगा दिया, तो बस ये गलती यदि करते हैं तो IPC की धारा दो सौ इकसठ के अंतर्गत दो साल की सजा होगी। लिखा हुआ है क्या कि जो कोई कपट पूर्वक या इस आशय से कि सरकार को हानि हानिकारित की जाए, सरकार द्वारा राजस्व के प्रयोजन के लिए प्रचालित किसी स्टाम्प को जिसके बारे में वह यह जानता है कि वह स्टाम्प उससे पहले उपयोग में लाया जा चुका है, किसी प्रयोजन के लिए उपयोग में लाएगा तो वह दोनों में से किसी भी भांति के कारावास से जिसकी अवधि दो वर्ष तक की हो सकेगी दंडित किया जाएगा या जुर्माने से दंडित होगा या उसको दोनों से ही दंडित किया जा सकेगा, यानी जुर्माना भी लगाया जा सकता है और जो है सजा भी उसको हो सकती है। तो इस प्रकार से हमने पढ़ा IPC की धारा दो सौ साठ, दो सौ इकसठ और दो सौ बासठ के बारे में। यदि आप IPC से रिलेटेड अन्य धाराओं का अध्ययन करना चाहते हैं, पूरी की पूरी IPC का अध्ययन करना चाहते हैं, तो आप यहां पर क्लिक करें। यहां पर क्लिक करेंगे, आई बटन पर क्लिक करने पर पूरी की पूरी IPC आपको मिल जाएगी। तो आज की वीडियो में इतना ही। वीडियो यदि आपको पसंद आया हो तो वीडियो को लाइक करें, शेयर करें, कमेंट्स करें और यदि आपने हमारे चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लें। बेल आइकॉन प्रेस कर दें ताकि अगली वीडियो का नोटिफिकेशन आपको तुरंत मिल सके। ये वीडियो देखने के लिए बहुत-बहुत धन्यवाद।